दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel PEN sports पर। आज हम पढ़ेंगे क्लास 11 की यूनिट नंबर 9, जिसका नाम है psychology and sports. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं इस चैप्टर के अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहला है definition and importance of psychology in physical education and sports. दूसरा है adolescent problem and their management. तीसरा है team Cohesion and sports. सबसे पहले है इंट्रोडक्शन। आखिर में psychology होती क्या है? तो जो psychology वर्ड है वो ग्रीक दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। तो सबसे पहला वर्ड है साइकी एंड दूसरा वर्ड है लोगस। तो साइकी का मतलब होता है माइंड, सोल और स्पिरिट, एंड लोगस का मतलब होता है स्टडी और शौक। तो psychology क्या हो गई? जब हम माइंड, सोल और स्पिरिट के बारे में बात करते हैं तो वो हो जाती है psychology. लेकिन ये पूरा कॉन्सेप्ट है वो उतना चला नहीं, लोगों को उतना पसंद नहीं आया, बाद में इसे चेंज कर दिया गया। बाद में बोला गया psychology is the science of mind. Psychology क्या है? माइंड की साइंस है। लेकिन ये कॉन्सेप्ट केवल एक ही दिशा में इंडिकेट कर रहा था कि psychology क्या है, माइंड की विज्ञान है केवल। ये भी उतना चला नहीं। बाद में एक फाइनल कॉन्सेप्ट दिया गया psychology के ऊपर, जो दिया था वुडवर्थ ने। उसने बोला psychology is the science of behaviour. Behaviour के विज्ञान को psychology बोलते हैं। तो ये था इसका पूरा इंट्रोडक्शन। अब आते हैं कुछ डेफिनेशंस पे। तो बहुत सारे ऑथर्स ने इसकी डेफिनेशंस दी हैं, तो देख लेते हैं वुडवर्थ की कौन सी डेफिनेशन है। वुडवर्थ ने कहा the science of activities of an individual in relation to his environment. ठीक है, ये थी वुडवर्थ की डेफिनेशन। कोई भी डेफिनेशन तुम याद कर सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं केवल वुडवर्थ की देनी है। ये छोटी थी इसलिए मैंने यहाँ लिख दी। ठीक है, तो ये यहाँ पे इसका इंट्रोडक्शन खत्म होता है। आगे बढ़ते हैं, आगे है मीनिंग ऑफ sport psychology. सबसे पहले पढ़ा था हमने केवल psychology का मीनिंग, अब पढ़ेंगे sport psychology का मीनिंग। तो sport psychology क्या होती है? ये एक Physical Education की ही बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्रांच है। Physical Education में बहुत सारी ब्रांच होती हैं, जैसे कि sports biomechanics, sports physiology, sports management. तो उसी तरह से होती है sport psychology, जो कि डील करती है ह्यूमन बिहेवियर से, एराउजल से, मोटिवेशन से एंड एस्पायरेशन से। और ये किस समय डील करती है? जब कोई एथलीट परफॉर्मेंस दे रहा है या कोई एक्सरसाइज कर रहा है। ठीक है, तो ये उस समय डील करती है। अगर हम इसे दूसरे शब्दों में बोलें तो कैसे बोलेंगे? जब कोई एथलीट कोई गेम खेल रहा है या कोई एक्टिविटी कर रहा है, उस समय जो psychology है वो उसकी एक्टिविटी या गेम सिचुएशन को कैसे इन्फ्लुएंस कर रही है, तो वो होगी sport psychology. ठीक है, जब हम psychology को sports में लेके आ जाते हैं तो वो हो जाती है sport psychology. ठीक है, एक सिंपल भाषा में ये बात होती है। अब इसकी कुछ डेफिनेशंस हैं, ठीक है, जो बहुत सारे ऑथर्स ने दिए हैं डेफिनेशंस, लेकिन यहाँ केवल मैंने दो लिख दिए हैं, इन्हें तुम याद कर लेना। कोई भी एक डेफिनेशन, एक या दो, वो याद कर सकते हो, केवल एक या दो ही पूछी जाती है एग्जाम में एक्चुअली में। ठीक है, तो यहाँ ये जो sport psychology का मीनिंग है वो खत्म होता है।
नेक्स्ट है importance of psychology in physical education and sports. Psychology का Physical Education and Sports में महत्व। तो सबसे पहला है enhancement of physiological capacities. Psychology किसमें हेल्प करती है? फिजियोलॉजिकल कैपेसिटीज को बढ़ाने में हेल्प करती है। और ये फिजियोलॉजिकल कैपेसिटीज होती क्या होती हैं? स्ट्रेंथ है, स्पीड है, एंड्योरेंस है, फ्लेक्सिबिलिटी है, ये सब होती है फिजियोलॉजिकल कैपेसिटीज। और इनको बढ़ाने में psychology कैसे हेल्प करती है? सपोज करो कोई गेम चल रहा है, वहाँ पे जो बाहर बैठे दर्शक हैं वो एक टीम को मोटिवेट किए जा रहे हैं और वो अच्छा खेल रही है, उसमें देखा होगा अलग से एनर्जी आ जाती है, अलग से जोश के साथ खेलते हैं वो लोग। फिर ये क्या हुआ, उन्हें मोटिवेशन मिल रहा है और उनका जो शरीर है वो उस मोटिवेशन के अनुसार काम कर रहा है, मतलब उनमें एनर्जी अलग से दौड़ रही है, उनकी जो मसल्स हैं वो उस हिसाब से काम कर रही हैं। ये सब किससे डिपेंड होता है? ये सब होता है माइंड से कनेक्टेड होता है। जैसा आप दिमाग में सोचोगे कि यार मैं अच्छे से खेल सकता हूँ, मेरे अंदर एनर्जी दौड़ रही है, तो वैसे ही आपकी जो मसल्स हैं वो काम करने लगेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट है learning of motor skills. Psychology कैसे हेल्प करती है मोटर स्किल्स को? सपोज करो आप कोई स्किल सीखने जा रहे हो, आपका मन ही नहीं है उसे सीखने का, तो आप नहीं सीख पाओगे इस स्किल को सीखने के लिए। लेकिन अगर आप किसी चीज़ को सीखने गए हो, आपका पूरी तरह रेडी होके गए हो, उसके बारे में प्रिपेयर होके गए हो, उसके बारे में पढ़ के गए हो, तो आप उस चीज़ को आसानी से सीख सकते हो, क्योंकि आप मेंटली प्रिपेयर हो उस चीज़ के लिए। तो psychology हेल्प करती है मोटर स्किल्स को सीखने में। अब नेक्स्ट है बिहेवियर अंडरस्टैंडिंग। बिहेवियर को अंडरस्टैंड करने में psychology कैसे हेल्प करती है? देखा होगा आप इंटरनेशनल लेवल पे जो एथलीट होते हैं उनकी जो स्किल है वो लगभग सेम होती है। वो कहाँ एक दूसरे से मात खाते हैं? वो साइकोलॉजिकली मात खाते हैं। जो भी साइकोलॉजिकली स्ट्रांग होगा वो जीत जाएगा, जो साइकोलॉजिकली वीक होगा वो हार जाएगा। तो वो उस लेवल पे वो क्या करते हैं, वो एक दूसरे के बिहेवियर को समझने की कोशिश करते हैं गेम के दौरान। ठीक है, अब नेक्स्ट है help in emotional balance. Psychology किसमें हेल्प करती है? इमोशनल बैलेंस में। इमोशनल बैलेंस में कैसे हेल्प करती है? सपोज करो कोई गेम चल रहा है या बैडमिंटन का गेम चल रहा है, उसमें आपका अपोनेंट तीन चार पॉइंट कंटिन्यू लूज कर जाता है। अगर वो ये सोचने लगता है कि यार मेरे तीन चार पॉइंट लूज हो गए, मैं तो अब आसानी से हार जाऊँगा, तो वो आसानी से हार ही जाएगा। लेकिन वो सोचता है यार तीन चार पॉइंट ही गए, मैं अभी भी खेल सकता हूँ, तो वो जीत भी सकता है। वहीं अगर उसका अपोनेंट वो ये सोचने लग जाता है कि यार मैंने तो तीन चार पॉइंट ले लिए, मैं तो अब इससे जीत ही गया, तो वो ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाएगा। ठीक है, वो वहाँ से हार भी सकता है। तो इमोशनली बैलेंस होना बहुत जरूरी है। अब नेक्स्ट है साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन ऑफ एथलीट। जो साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन ऑफ एथलीट्स है वो कौन मदद करता है? वो जो कोचेज होते हैं वो हेल्प करते हैं एथलीट्स की उनकी साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन में। जब वो कोई टूर्नामेंट खेलने जाने वाले हैं तो वो एथलीट आएगा, जो कोच आएगा वो उसे मोटिवेट करेगा एथलीट्स को। वो बोलेगा कि टूर्नामेंट तुम्हारे आगे कुछ नहीं है, तुम आसानी से इसे जीत सकते हो। ऐसे देखा होगा मोटिवेट करते हैं अपने एथलीट्स को। तो ये यही होता है, वो ना साइकोलॉजिकली उस टूर्नामेंट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं।
यहाँ पे खत्म होता है importance of psychology in physical education and sports. अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है adolescent problem and their management. सबसे पहले हम केवल प्रॉब्लम्स की बात करेंगे, मैनेजमेंट की आगे बात करेंगे। और Adolescent Problems जानने से पहले देख लेते हैं एडोलेसेंट एज क्या होती है। एडोलेसेंट एज होती है जो तेरह से उन्नीस साल तक के बीच की होती है, मतलब चाइल्डहुड और एडल्टहुड के बीच की जो एज होती है उसे बोलते हैं एडोलेसेंट एज। तो इनकी सबसे पहली प्रॉब्लम है फिजिकल प्रॉब्लम, मतलब जो फिजिकल चेंजेस की वजह से प्रॉब्लम हो रही है उसे बोलते हैं फिजिकल प्रॉब्लम। फिजिकल चेंज कौन कौन से होते हैं उस समय बॉडी में, जैसे बच्चा चाइल्डहुड से बड़ा होता है उसकी बॉडी में बहुत सारे चेंज होते हैं, जैसे कि उसकी दाढ़ी होना आना शुरू हो जाती है, मतलब हेयर्स आने शुरू हो जाते हैं, उसकी वॉइस हैवी होना शुरू हो जाती है, सेक्स ग्लैंड्स डेवलप होना शुरू हो जाती है। तो ये सब क्या है, ये फिजिकल प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं बच्चे के अंदर। और नेक्स्ट है मेंटल प्रॉब्लम। मेंटल प्रॉब्लम क्या होगी, जैसे कि स्ट्रेस है, एंजाइटी है, टेंशन है। अब ये होती क्यों है, जैसे बच्चा बड़ा हुआ वो सोचने लग जाता है हर काम करने से पहले कि यार मैं अच्छा लग रहा हूँ, लग रहा हूँ, लोग मुझे ये काम करने जाऊँ तो मुझे कैसी नज़रों से देखेंगे या लोग क्या कहेंगे। तो ये सब मेंटल टेंशन की वजह बनती है या स्ट्रेस की वजह बनती है। अब नेक्स्ट है प्रॉब्लम रिलेटेड टू सेक्स। ये सबसे बड़ी दिक्कत है क्योंकि इसके बारे में कोई बात ही नहीं करता हमारी सोसाइटी में। जैसे ही सेक्स का टॉपिक आएगा सब शांत हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी दिक्कत पैदा करता है बच्चों के अंदर खासकर। अब बच्चे होते हैं उनके अंदर बहुत सारे हार्मोन डेवलप हो रहे होते हैं, तो उनके अंदर बहुत सारी एनर्जी होती है, वो चाहे तो नेगेटिव डायरेक्शन में जा सकते हैं या पॉजिटिव डायरेक्शन में जाते जा सकते हैं। और जैसे ही वो नेगेटिव डायरेक्शन में जाएंगे तो उन्हें कोई समझाने वाला नहीं है, क्योंकि वो किसी से इसके बारे में बात ही नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा दिक्कत क्रिएट करता है उस समय। अब नेक्स्ट है lack of stability and adjustment. इस चीज़ में ये भी दिक्कत होती है, बच्चे किसी के साथ एडजस्ट करना नहीं चाहते। अगर उनकी ट्रेट्स मिल रहे हैं तो उसके साथ वो एडजस्ट कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते। और स्टेबिलिटी, वो एक जगह स्टेबल नहीं रह पाते, उनका दिमाग इधर उधर भटकता रहता है। जैसे कि मैंने बताया हार्मोनल चेंज होते हैं, जैसे उन्हें कभी ये करना है कभी वो करना है, वो एक चीज़ पर स्टेबल होकर फोकस नहीं कर पाते। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है प्रॉब्लम ऑफ एग्रेसिव बिहेवियर। अब ये भी देखने को मिलता है जो एडोलेसेंट एज है वो बहुत जल्दी बच्चे एग्रेसिव हो जाते हैं, कोई काम नहीं हुआ पूरा तो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाएंगे, चिल्लाने लगेंगे, तो उनके अंदर ये बिहेवियर भी देखने को मिलता है। अब नेक्स्ट है इमोशनल प्रॉब्लम। हाँ, वो इमोशनली भी वीक होते हैं, जैसे कि बोलते हैं ना कि भावनाओं में बह जाते हैं जल्दी। किसी ने उन्हें सैड स्टोरी सुना दी तो वो उसकी तरफ हो जाएंगे, किसी ने मोटिवेट कर दिया तो वो मोटिवेट हो जाएंगे कि यार मैं हर, अब हर काम कर सकता हूँ। तो ये वो इमोशनली अनस्टेबल होते हैं उस समय पे। और नेक्स्ट है फीलिंग ऑफ इम्पोर्टेंस। ये इस एज में सबसे ज़्यादा सब लोगों के अंदर होती है कि यार मैं सबसे अलग दिखना चाहिए, लोग मुझे देखना चाहिए। तो जैसे देखा हुआ कॉलेज में कुछ कुछ बच्चे होते हैं वो एकदम अलग ही काम कर देते हैं, एकदम से कुछ चिल्ला देंगे या कुछ कर देंगे, उन्हें लगता है कि यार लोग मुझे देखना चाहिए। वो अपने को दिखाने के चक्कर में कभी कभी उल्टे पुल्टे काम भी कर देते हैं। देखा वो कोई कुछ कह देगा, कोई कुछ बोल देगा, कोई कूल बनने के लिए टीचर से ही बदतमीजी कर देगा। तो ये सब क्या है, वो उन्हें अपनी इंपॉर्टेंस दिखाने के यार मैं सोसाइटी में इम्पोर्टेंट बंदा हूँ, ठीक है। तो उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट होती हैं। अब नेक्स्ट है प्रॉब्लम ऑफ सेल्फ सपोर्ट।
ये एक इंटरनल प्रॉब्लम है। वो अपने दिमाग में ये भी सोचते हैं कि यार मुझे कैरियर बनाना है, आगे क्या करना है, अपने आप को कैसे सपोर्ट करना है। तो इससे रिलेटेड जो दिक्कत होती है उन्हें बोलते हैं प्रॉब्लम ऑफ सेल्फ सपोर्ट। ये सबके साथ होती है, जैसे कि कैरियर की टेंशन, फ्यूचर की टेंशन, ये सब। अब नेक्स्ट है सोशल प्रॉब्लम। जो बच्चे होते हैं वो सोचते हैं कि यार मैं हर काम को एक अलग ढंग से करूँ, लेकिन सोसाइटी चाहती है जो ट्रेडिशनल वे है वो उसी से हो, ठीक है। तो उस बात में दोनों में क्लैश होती है, सोसाइटी और बच्चों में, कि वो बच्चे अपनी तरह से काम करना चाहते हैं, सोसाइटी उन पर प्रेशर बनाती है, नहीं तुम ट्रेडिशनल वे में करोगे या तुम ऐसे करोगे, तुम वैसे करोगे। तो इस वजह से भी बहुत सारी दिक्कत होती है। तो ये यहाँ पे टॉपिक खत्म होता है। आई थिंक बहुत ही ईजी टॉपिक था, एक दूसरे रिलेटेड ही हैं सारे टॉपिक्स, ठीक है। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मैनेजमेंट ऑफ प्रॉब्लम, मतलब एडोलेसेंट एज में जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनका मैनेजमेंट कैसे करना है। तो सबसे पहले है एजुकेशन ऑफ मोटर डेवलपमेंट। तो मोटर डेवलपमेंट सबसे पहले जिन्हें नहीं पता है मोटर डेवलपमेंट है उनके लिए बता दूं, मोटर डेवलपमेंट होता है जो बेसिक ग्रोथ होती है ह्यूमन बॉडी की, उसे बोलते हैं मोटर डेवलपमेंट। अब इसकी एजुकेशन दी जानी चाहिए क्योंकि बच्चों को पता लगना चाहिए जो चेंजेज हो रहे हैं हमारी बॉडी के अंदर वो एकदम नेचुरल है, और उन्हें किसी भी एक्सरसाइज, गेम या Sports के लिए मोटिवेट करना चाहिए जिससे कि जो मोटर डेवलपमेंट है वो प्रॉपर तरीके से हो सके, ठीक है। अब नेक्स्ट है सेक्स एजुकेशन। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में हमारी सोसाइटी में कोई बात नहीं करता। अगर स्कूल में जाएंगे तो वहाँ कोई बात नहीं करता, कॉलेज में जाएंगे तो वहाँ कोई पढ़ाई नहीं होती, घर पे आएंगे तो वहाँ तो कोई बात ही नहीं करता। लेकिन इसकी बात होनी चाहिए, इसे पढ़ाया जाना चाहिए स्कूल से या कॉलेज लेवल पे, जिससे कि बच्चे जो गलत कॉन्सेप्ट बना के बैठे रहते हैं सेक्स के बारे में वो दूर हो सके, वो एक प्रॉपर सही डिसीजन ले सकें अपने बारे में, ठीक है। अब नेक्स्ट है वोकेशनल गाइडलाइंस। वोकेशनल गाइडलाइंस होती है जो ट्रेनिंग होती है करियर के रिलेटेड, और ये किसके बेसिस पर होनी चाहिए, उनके इंटरेस्ट, स्किल्स, ठीक है, और कैपेबिलिटीज़ के बेसिस पर होनी चाहिए, जिससे कि वो एक आसान और अच्छा फ्यूचर अपने लिए बना सकें या उसके रिगार्डिंग काम कर सकें। नेक्स्ट है एजुकेशन ऑफ Psychology. बच्चों को या पेरेंट्स या टीचर्स को एक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए Psychology की, जिससे अगर कोई बच्चा प्रॉब्लम है तो उसका अंदाज़ा लगा सकें आसानी से कि यार ये बच्चा प्रॉब्लम है, और उसकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करें। अब नेक्स्ट है टू प्रोवाइड सूटेबल एनवायरनमेंट। अब बच्चों को उनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए प्रॉपर एनवायरनमेंट देना चाहिए, उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिशन देना चाहिए, उन्हें बेसिक प्लेटफॉर्म देना चाहिए, उन्हें प्रॉपर नॉलेज देनी चाहिए, जिससे कि वो अपना डेवलपमेंट है वो अच्छे से कर सकें। अब नेक्स्ट है मोरल एंड रिलीजियस एजुकेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रिलीजियस एजुकेशन क्यों इंपॉर्टेंट है? जिससे उनके दिमाग को शांति मिले, वो एक जगह पर फोकस कर पाएँ। और मोरल, मोरल से आता है डिसिप्लिन, बच्चों के अंदर डिसिप्लिन, वो किसी भी काम को एक डिसिप्लिन तरीके से कर सकें। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है सोशल एजुकेशन। सोशल एजुकेशन क्यों जरूरी है? सोशल एजुकेशन जरूरी है क्योंकि जिससे बच्चे समाज में एडजस्ट करना सीख सकें, वो समाज के साथ कोप अप करना सीख सकें। ये सोशल एजुकेशन भी बहुत जरूरी, जरूरी नहीं है सारी बातें मानी, लेकिन उन्हें एडजस्ट करना आना चाहिए समाज के प्रति, ठीक है। अब वह एडुकेट इंडिपेंडेंस, और जो बच्चे हैं इस एज के उन्हें एक इंडिपेंडेंस बहुत ज़रूरी होती है, वो स्वतंत्र रहना चाहते हैं, उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं बनाओ, उन्हें फ्री रहने दो, अपने काम करने दो, अपने तरीके से करने दो उन्हें काम। अगर कोई काम कर रहा है उसने अपने तरीके से पहले उसका काम सुनो, फिर उसे अपने तरीके से थोड़ा समझाओ अगर कुछ गलत है तो। लेकिन अगर उन्होंने अपने तरीके में पूरा काम किया लेकिन वो सही है तो उसे वैसा ही रहने दो, ठीक है। ये था मैनेजमेंट ऑफ प्रॉब्लम्स। नेक्स्ट है Team Cohesion and Sports. तो सबसे पहले देख लेते हैं कोहेजन क्या होता है। Cohesion can be defined as a tendency of a group to stick together and remain united to attain certain objectives. मतलब एक ऐसी टेंडेंसी होती है किसी भी ग्रुप की जो एक साथ रहता है और एक ही गोल के लिए काम करता है। अब नेक्स्ट है team cohesion. Team cohesion can be termed as an extent to which athlete are motivated to practice, compete as a team and remain united as a team. एक ऐसी टर्म है, इसे ऐसे डिफाइन किया गया है जिससे वो एक साथ प्रैक्टिस करते हैं, एक साथ कम्पीट करते हैं और एक साथ रहते हैं एक टीम की तरह, ठीक है। तो ये हो गया Team Cohesion. अब Team Cohesion दो प्रकार के होते हैं, देख लेते हैं। सबसे पहला है टास्क कोहेजन और दूसरा है सोशल कोहेजन। टास्क कोहेजन क्या होता है? गोल ओरिएंटेड होता है। और गोल ओरिएंटेड को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? जैसे कोई टीम बनी sports की, वो एक गोल के लिए खेल रही है, उन्हें उन्हें जैसे कि कोई चैंपियनशिप हो रही है, वो उन्हें जीतनी है, तो वो उसके लिए एक साथ आए किसी टास्क को ख़त्म करने के लिए, तो ये हो गया टास्क कोहेजन। अब आता है सोशल कोहेजन। सोशल कोहेजन में क्या होता है? सोशल टुगेदरनेस होती है, मतलब वो sports में तो साथ साथ हैं ही, लेकिन उसके अलावा भी वो एक दूसरे के दोस्त हैं, वो एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं किसी काम को करने में, तो ये हो गया सोशल कोहेजन, ठीक है। नेक्स्ट है factor affecting team cohesion. Team cohesion को अफेक्ट करने वाले फैक्टर कौन कौन से? तो सबसे पहले आता है सेटिस्फैक्शन। सेटिस्फैक्शन के लिए जरूरी है जो टीम के मेंबर्स हैं, जो टीम के प्लेयर्स हैं, वो एक दूसरे की परफॉर्मेंस से खुश हों। अगर वो एक दूसरे की परफॉर्मेंस से खुश होंगे तो वो एक दूसरे के ऊपर क्वेश्चन नहीं उठा पाएँगे, क्वेश्चन नहीं उठा पाएँगे तो टीम ज़्यादा कोहेसिव होगी। अब दूसरा आता है साइज ऑफ द ग्रुप। जो साइज ऑफ द ग्रुप है, जनरली ऐसा देखा गया है जो बड़े साइज की टीम होती है वो कोहेसिव नहीं होती, जो छोटे साइज की टीम होती है वो ज़्यादा कोहेसिव होती है, क्योंकि जो उनकी आपस में बात होती है वो आसानी से एक दूसरे में भेजी जा सकती है, ठीक है। अब नेक्स्ट है सिमिलर एज ग्रुप। ऐसा देखा गया जो एक सेम ग्रुप के बच्चे होते हैं उनकी मेंटलिटी एक जैसी होती है, उनकी थिंकिंग एक जैसी होती है, इसलिए उनकी कोहेसिवनेस भी ज़्यादा होती है, इसलिए वो टीम ज़्यादा कोहेसिव होती है। अब नेक्स्ट है स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी में ऐसा देखा गया है जब एक ही टीम के प्लेयर या मेंबर्स बहुत लंबे पीरियड तक एक साथ रहते हैं तो उनकी कोहेसिवनेस बढ़ जाती है, ठीक है, उनके बीच में इंटरेक्शन बढ़ता है, इसकी वजह से उनकी कोहेसिवनेस भी बढ़ जाती है, इसलिए स्टेबिलिटी भी एक फैक्टर है। अब नेक्स्ट है विनिंग रिकॉर्ड। अब एक टीम खेल रही है, जैसे इंडिया टीम है, वो एक ही टीम है, वो बार बार जीतते जा रहे हैं, जीतते जा रहे हैं, जीतते जा रहे हैं, तो उनकी कोहेसिवनेस बढ़ जाएगी, क्योंकि वो एक लंबे समय तक खेलेंगे, वो एक रिटेन नहीं होंगे जल्दी जल्दी, उन्हें बदला नहीं जाएगा जल्दी जल्दी, तो उनकी कोहेसिवनेस बढ़ जाएगी, इसलिए विनिंग रिकॉर्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
अब नेक्स्ट है पॉपुलैरिटी। अब एक टीम की जैसे अगर कोई टीम जीतती जा रही है, जीतती जा रही है तो उसकी पॉपुलैरिटी ऑब्वियसली बढ़ जाएगी। तो पॉपुलैरिटी बढ़ेगी तो उनकी कोहेसिवनेस भी बढ़ेगी, क्योंकि उन्हें सोसाइटी में भी दिखाना है कि वो एक साथ रहते हैं, एक साथ काम करते हैं तो ज़्यादा जीतते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट है इंटरेक्शन टाइम। अब जब प्लेयर्स के बीच में जो इंटरेक्शन टाइम है, मतलब बातचीत करने का टाइम है, वो ज़्यादा होगा तो उनकी कोहेसिवनेस ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि वो अगर एक दूसरे से ज़्यादा इंटरेक्ट करेंगे तो उनके बीच में आपस की समझ है वो ज़्यादा बढ़ेगी और जिससे कि कोहेसिवनेस ज़्यादा बढ़ेगी। और नेक्स्ट है कम्युनिकेशन। ये इंटरेक्शन टाइम से मिलता जुलता टॉपिक है। अगर इंटरेक्शन टाइम ज़्यादा होगा तो उनके बीच में कम्युनिकेशन ज़्यादा होगा, कम्युनिकेशन ज़्यादा होगा तो उनकी कोहेसिवनेस ज़्यादा होगी, वो एक दूसरे को ज़्यादा समझाएंगे और टीम ज़्यादा कोहेसिव होगी। अब आता है next temperament of team members. अब कभी कभी देखा होगा टीम में एक आध ऐसा मेंबर होता है जिसका टेम्परामेंट बहुत हाई होता है, मतलब वो जल्दी गुस्से में हो जाता है, जल्दी एक दूसरे के ऊपर भड़क जाता है या अपनी चलाना चाहता है। तो ऐसा टीम मेंबर टीम को बहुत प्रभावित करता है। अगर ऐसा एक कोई टीम मेंबर है तो उसे बाहर कर देना चाहिए टीम की अच्छे भविष्य के लिए, ठीक है। ये थे factor affecting team cohesion. Next topic है importance of team cohesion. Team cohesion की क्या इंपॉर्टेंस है, तो इसके अंदर चार पॉइंट हैं, बहुत ही सिंपल हैं और एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। तो सबसे पहला पॉइंट देख लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट कह रहा है अगर एक टीम ज़्यादा कोहेसिव होगी तो वो ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देगी। तो सही बात है, अगर एक टीम ज़्यादा कोहेसिव होगी तो उनके बीच में ज़्यादा अच्छा कोऑर्डिनेशन होगा, ज़्यादा अच्छा कोऑर्डिनेशन होगा तो ज़्यादा अच्छी तरह से खेल पाएंगे और ज़्यादा अच्छी तरह से खेल पाएंगे तो उनकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी। वहीं पर अगर एक टीम के बीच में ख़राब कोऑर्डिनेशन है तो उतना अच्छा नहीं खेल पाएंगे, वो उतनी अच्छी नहीं कोहेसिव होगी। और दूसरा पॉइंट है अगर किसी कोच को अपनी स्ट्रेटेजी अप्लाई करनी है तो जो अच्छी कोहेसिव टीम है वो उसमें आसानी से कर सकता है। तो हाँ ठीक है, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन अच्छा है, अगर उसने कोच ने कोई स्ट्रेटेजी बताई तो वो आसानी से इंप्लीमेंट कर लेंगे। अगर वहीं एक टीम के बीच में कोऑर्डिनेशन ख़राब है, किसी ने स्ट्रेटेजी बताई वो किसी को जाके बताएगा ही नहीं, उसमें अच्छी तरह से इंप्लीमेंट नहीं हो पाएगी। तीसरा पॉइंट कह रहा है अगर टीम ज़्यादा अच्छी कोहेसिव है तो उसके प्लेयर्स के साथ साथ टीम की परफॉर्मेंस भी अच्छी होती है। ये एकदम पहले पॉइंट से इंटर रिलेटेड है। अगर टीम ज़्यादा कोहेसिव है तो उसके प्लेयर्स की परफॉर्मेंस अच्छी होगी, जिससे कि उसकी टीम की परफॉर्मेंस अच्छी होगी। अगर सपोज करो ये मान लो अगर टीम की परफॉर्मेंस अच्छी होगी तो प्लेयर्स की परफॉर्मेंस भी अच्छी होगी। तो चौथा पॉइंट कह रहा है अगर टीम ज़्यादा कोहेसिव है तो उनके बीच में जो प्लेयर्स हैं उनके बीच में कम्युनिकेशन अच्छा हुआ, कम्युनिकेशन अच्छा होगा तो कोऑर्डिनेशन अच्छा हुआ, कोऑर्डिनेशन अच्छा होगा तो जो रिजल्ट है वो अच्छा आएगा। तो ये सारे चार पॉइंट एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं, बहुत ही आसान है, तो आप लोग आसानी से लिख सकते हो। तो ये था importance of team cohesion.
नेक्स्ट है suggestions to improve team cohesion. Team cohesion कैसे बढ़ाया जा सकता है, इसके लिए कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं तो देख लेते हैं। सबसे पहला है सेट टीम गोल्स। सबसे पहले तो टीम के लिए गोल सेट करो। अगर गोल ही नहीं होगा तो प्लेयर्स और जो मेंबर्स हैं टीम के वो अलग अलग डायरेक्शन में सोचेंगे, जो टीम ज़्यादा कोहेसिव नहीं होगी। अगर एक गोल होगा तो सब एक डायरेक्शन में सोचेंगे। और दूसरा है बेटर कम्युनिकेशन। टीम के मेंबर्स के बीच में एक पॉजिटिव कम्युनिकेशन होना चाहिए, वो एक दूसरे को सपोर्ट करने चाहिए तो टीम ज़्यादा कोहेसिव होगी। तीसरा है क्रिएट टीम स्पिरिट। टीम को जीतने के लिए एक स्पिरिट क्रिएट करनी है अंदर कि अरे यार कि हम जीतेंगे, हम जीतेंगे, ठीक है, मोटिवेट करना है एक दूसरे प्लेयर्स को, जिससे टीम ज़्यादा कोहेसिव होगी। तीसरा है ओपिनियंस एंड फीडबैक। अगर सपोज करो कोई मैच हुआ, अगर उसमें कोई हार गया, कोई गंदा खेल गया, तो उसे क्रिटिसाइज नहीं करना है, उसे फीडबैक देनी है, यार तुम यहाँ अच्छा खेल जाते तो और बेटर होता, ठीक है। तो उस हिसाब से उसे ओपिनियंस और फीडबैक मैटर करता है किसी भी टीम की कोहेसिवनेस को बढ़ाने के लिए। अब नेक्स्ट है रिवार्ड्स। अगर एक प्लेयर अच्छा खेला है तो उसे रिवार्ड देना है, ठीक है, उसे मोटिवेट करना है, उसे रिवार्ड देना है, जिससे और अदर प्लेयर मोटिवेट हों, जिससे टीम कोहेसिवनेस ज़्यादा बढ़ेगी। फिर नेक्स्ट है try to retain members of the team. अगर टीम के मेंबर्स कोई खराब खेला तो तुरंत ऐसा नहीं कि तुरंत उसे निकाल फेंको, नहीं, उसे रिटेन करो, उसे थोड़े लंबे समय तक खिलाओ। अगर लंबे समय तक खिलाओगे तो उनके बीच में कम्युनिकेशन ज़्यादा होगा, ट्रस्ट ज़्यादा होगा, जिससे वो अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। अगर अच्छा परफॉर्म करेंगे तो टीम कोहेसिवनेस ज़्यादा बढ़ेगी। अब नेक्स्ट है try to create an environment for success. Success के लिए एक एनवायरनमेंट बनाना है, मतलब एक पॉजिटिव माइंडसेट भरना है सबके अंदर, सब टीम के मेंबर्स के अंदर एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करना है टीम को जिताने के लिए, तो टीम कोहेसिवनेस ज़्यादा बढ़ेगी। अब नेक्स्ट है promote team work. Team work को ज़्यादा प्रमोट करना है कि अगर तुम एक साथ काम करोगे तो सक्सेस जल्दी मिलेगी, ना कि अकेले अकेले काम करोगे तो सक्सेस मिलेगी। अगर एक साथ काम करोगे तो सक्सेस जल्दी मिलेगी, इससे टीम कोहेसिवनेस ज़्यादा बढ़ेगी। और नेक्स्ट है सेलिब्रेट कलेक्टिवली। अगर सपोज करो कोई टूर्नामेंट जीते तो उसका सेलिब्रेशन एक साथ होना चाहिए, मतलब जैसे सपोज करो किसी का बर्थडे तो उसका सेलिब्रेशन एक साथ करो, अगर कोई टूर्नामेंट जीते तो उसका सेलिब्रेशन एक साथ करो, जिससे टीम कोहेसिवनेस ज़्यादा बढ़ेगी। तो यहाँ पे ये चैप्टर खत्म होता है। अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना एंड शेयर कर देना।